जितने भी class 12 के कॉमर्स के स्टूडेंट्स हैं उन सबको मेरी तरफ से कल के अकाउंट्स के एग्जाम के लिए गुड लक। I wish आप सबकी मेहनत सफल हो और मुझे लगता है कि आपका कल का एग्जाम बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है, बढ़िया होने वाला है। लास्ट मिनट पर मैं आपको पांच इंपॉर्टेंट टिप्स देने वाला हूं आपके अकाउंट्स के एग्जाम के लिए, जो आप खास ध्यान रखिएगा। सबसे पहली बात कि आप प्रॉपर नींद लीजिएगा आज, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये कैलकुलेशन वाला एग्जाम है। अकाउंट्स में हमें सबसे ज़्यादा कैलकुलेशन करनी पड़ती है। अगर आप प्रॉपर नींद नहीं लेंगे तो वहाँ पर आपसे सिली मिस्टेक्स हो सकती है, जैसे सेवन एट नाइन की जगह आप सेवन नाइन एट कर सकते हैं, एक ज़ीरो आप एक्स्ट्रा लगा सकते हैं, एक ज़ीरो कम लगा सकते हैं। मैं नहीं चाहता कि आपसे ऐसी मिस्टेक्स हो, तो ये बात आप खास ध्यान रखिए। दूसरी बात, अपने आप पर ट्रस्ट रखिए, बिलीव रखिए। आपने जितना पढ़ा है आपको सब अच्छे से आता है। आप अपने आप पर कॉन्फिडेंस रखें। ये नहीं कि लास्ट मोमेंट पे आप सोचें कि मैंने कुछ नहीं पढ़ा या आप पैनिक कर जाएं, नहीं, आप अपने आप पर बिलीव रखें, विश्वास रखें। तीसरी इंपॉर्टेंट बात कि आप क्वेश्चन को केयरफुली रीड करें। दो से तीन बार क्वेश्चन को रीड करें। आप देखें कि क्वेश्चन क्या मांग रहा है, क्वेश्चन में क्या इंफॉर्मेशन दी है, क्या उससे वो निकल सकता है, नहीं निकल सकता। पूरी तरीके से अपना दिमाग लगाएं इसके अंदर। जो क्वेश्चंस इजी लगें उसे पहले करें, जो डिफिकल्ट लग रहे हैं उसे बाद में करें। जनरली ऐसा होता है कि अगर हम पहले इजी क्वेश्चंस कर लेते हैं फिर हमसे डिफिकल्ट क्वेश्चंस भी हो जाते हैं। अगली इंपॉर्टेंट बात आप खास ध्यान रखिए कि पेपर जैसा भी हो आपको अपना बेस्ट देना है। आपको एज ए फाइटर पूरी फाइट करनी है लास्ट तक, कुछ भी छोड़ना नहीं है। और पेपर चाहे डिफिकल्ट हो जैसा भी हो, आपको पूरी तरीके से फाइट करनी है, अपना बेस्ट दे के आना है। और लास्ट पेपर देने से पहले आप दस मिनट ज़रूर स्पेयर करें अपने पास, अपने सारे पेपर को, आंसर्स को रिव्यू करने के लिए कि आपने टिक ठीक से लगाया नहीं लगाए, रोल नंबर प्रॉपरली फिल किया या नहीं करा। तो लास्ट के दस मिनट ज़रूर इस चीज़ के लिए स्पेयर रखें। तो आप सबको आपके कल के अकाउंट्स के एग्जाम के लिए मेरी तरफ से best wishes. Thank you very much, bye bye.